ये बड़ा वाला
हाँ
ये चालक, अर्धचालक, पूरा चालक,
चलो हेडिंग डालो अगली।
हेडिंग का
हाँ, चालक, कुचालक, अर्धचालक। चालक को क्या बोलते हैं?
कंडक्टर,
कुचालक को क्या बोलते हैं? और
इंसुलेशन चालक,
इंसुलेटर। और अर्धचालक को क्या बोलते हैं? सेमीकंडक्टर।
सेमीकंडक्टर,
सेमीकंडक्टर बोलते हैं। सही है, नोट करो फटाफट। सबसे पहले पढ़ेंगे चालक यानी कंडक्टर। अच्छा, चालक के उपनाम क्या क्या होते हैं? चालक के उपनाम क्या होते हैं? हैं? संवाहक और निर्वाहक। निर्वाहक भी बोलते हैं ना?
संवाहक, निर्वाहक,
हाँ हाँ वही होता है। अच्छा, चालक की डेफिनेशन क्या होती है? कौन बताएगा? लेखराज बताएगा। एक ये पीछे से शेर सिंह।
सर थोड़ी सी ट्राई करके देखो,
हाँ बिल्कुल करो।
जिसमें से धारा आसानी से प्रवाहित होती है।
जिसमें धारा,
सुगमता से बह सके।
हाँ शेर सिंह बता। अरे बताओ एक बार। लिखो, पहला पॉइंट लिखो इसमें,
मुक्त इलेक्ट्रॉन परमाणु की अंतिम कक्षा में इलेक्ट्रॉन है एक
मुक्त इलेक्ट्रॉन की बहुलता वाले पदार्थ क्या कहलाते हैं?
चालक।
चालक कहलाता है। और दूसरी डेफिनेशन बताओ इसकी। जिन पदार्थों में मुक्त, मुक्त का मतलब क्या होता है?
आजाद।
इलेक्ट्रॉन द्वारा विद्युत धारा का प्रवाह
FREE
हो उसे क्या कहते हैं?
electron
चालक कहते हैं। फिर एक और लिख लो,
बहुलता, बहुत सारी करता है।
परमाणु की
परमाणु की संरचना की अंतिम कक्षा में
अंतिम कक्षा। अंतिम कक्षा को क्या बोलते हैं? बाह्य कक्षा
एक बार लिखो सर।
है।
एक बार लिखो।
हाँ,
लिखो।
बाह्य कक्षा में, बाह्य कक्षा में एक इलेक्ट्रॉन,
दो इलेक्ट्रॉन, तीन इलेक्ट्रॉन,
दो इलेक्ट्रॉन व
तीन इलेक्ट्रॉन तक की संख्या चालक।
तीन इलेक्ट्रॉन या
चार से कम।
चार इलेक्ट्रॉन से कम हो उसे क्या कहते हैं?
चालक।
चालक कहते हैं। होते हैं उसे
को चल
चालक कहते हैं। नोट करो फटाफट।
क्या नहीं नहीं, परमाणु संरचना नहीं पढ़ दी आपने,
हम क्या आगे बढ़ जाओ।
अभी बताऊंगा, अभी बताऊंगा, रुक जाओ। देखो सबसे पहले क्या पढ़ रहे हैं अपन?
चालक,
चालक पढ़ रहे हैं। चालक के उपनाम
संवाहक, निर्वाहक,
और निर्वाहक, ठीक है। चालक किसे कहते हैं? मुक्त इलेक्ट्रॉन की बहुलता वाले पदार्थ क्या कहलाते हैं?
चालक,
या जिन पदार्थों में मुक्त यानी फ्री इलेक्ट्रॉन द्वारा विद्युत धारा का प्रवाह हो उसे क्या कहते हैं?
चालक,
चालक कहते हैं। या परमाणु की अंतिम कक्षा में, अंतिम कक्षा कौन सी?
बाह्य,
बाह्य कक्षा, अंतिम कक्षा। देखो जैसे मान लो ये अपना एक परमाणु है, ठीक है। अब अंतिम कक्षा कौन सी हो गई इसकी?
लास्ट
ये वाली, ये वाली, ठीक है। तो अंतिम कक्षा में जो फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन कौन से? एक इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन
दो इलेक्ट्रॉन व तीन
व तीन इलेक्ट्रॉन, या फिर चार से कम, तो चार से कम यही तो आ गए, ठीक है।
कम।
मिटा दूं।
ये बहुत बात है अभी का बहुत ही पाकिस्तान
दूसरा पॉइंट लिखो,
दूसरा पॉइंट।
कुचालक।
अरे ठीक है ना,
कुचालक और क्या बोलते हैं?
कुचालक को
अचालक बोल सकते हैं?
आपकी मर्जी है तो बोल सकते हो।
अर्धचालक बोल सकते हैं।
नहीं,
ना सर जी, अर्धचालक बोल सकते हैं।
अर्धचालक को तो टॉपिक ही जागो।
नहीं बोल सकते,
कैसे?
नहीं। लिखो पहला पॉइंट लिखो इसमें, ऐसे पदार्थ
कैसे
जिनमें धारा का प्रवाह
नहीं होता है,
नहीं होता उसे क्या कहते हैं?
कुछ ज़्यादा।
कुचालक कहते हैं, यानी इंसुलेटर कहते हैं। बाह्य कक्षा में 8 इलेक्ट्रॉन होते हैं
हाँ, ये मतलब
जी।
तब डालेंगे अर्धचालक।
अगली हेडिंग डालू ना, ये एज लगा के, यह है बंद में बंधे हुए होते हैं,
हाँ क्या बंद हुए? बंधन में बंधे हुए होते। अच्छा बंधन
इसमें चालकता शून्य होती है, इसमें चालकता शून्य होती है। इसका मतलब यह है कि इसमें जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो गति नहीं करते।
मतलब मैंने मतलब सर।
इसमें चालकता क्या होती है? शून्य होती है, यानी जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो गति नहीं करते। ये लो नोट करो। कुचालक और क्या बोल सकते हैं?
अच्छा
अचालक। कुचालक किसे कहते हैं? ऐसे पदार्थ जिनमें धारा का प्रवाह नहीं होता है। दूसरा पॉइंट है, बाह्य कक्षा में इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होती है? 8 होती है। अगर बाह्यतम कक्षा में इलेक्ट्रॉन की संख्या 8 है तो ये जो इलेक्ट्रॉन होते हैं यह बंद में बंधे हुए होते हैं। उसके बाद में इसमें चालकता क्या होती है? शून्य होती है। और अगर चालकता शून्य है तो इसका मतलब यह है कि इलेक्ट्रॉन गति नहीं करते हैं।
नहीं करता।
बस यही तो है। मिटा दूं?
ओ
ठीक है। अब लिखना, स्टार लगा के लिखो, बाह्य कक्षा में
इलेक्ट्रॉन अर्धचालक में लिखा रहेगा सर।
नहीं इलेक्ट्रॉन
क्यों?
संख्या।
संख्या
देखो, अगर अंतिम कक्षा में यानी परमाणु की अंतिम कक्षा में अगर एक इलेक्ट्रॉन है, दो इलेक्ट्रॉन है या तीन इलेक्ट्रॉन है या चार से
3 कम
या चार इलेक्ट्रॉन से
कम
कम होते हैं तो वे पदार्थ क्या कहलाते हैं?
चालक
चालक कहलाते हैं।
दूसरा, अगर अंतिम कक्षा में 8 इलेक्ट्रॉन है तो वे पदार्थ क्या कहलाते हैं?
अचालक, कुचालक,
कुचालक या अचालक या इंसुलेटर। अगर अंतिम कक्षा में 4 इलेक्ट्रॉन है तो वो क्या कहलाता है?
सेमीकंडक्टर अर्धचालक।
सेमीकंडक्टर, यानी
अर्धचालक।
लो करो नोट। और यहां से क्वेश्चन पूछा जाता है, अगर बाह्यतम कक्षा यानी अंतिम कक्षा में अगर 4 इलेक्ट्रॉन है तो वो क्या कहलाएगा? अर्धचालक।
अर्धचालक,
8 इलेक्ट्रॉन है तो कुचालक कहलाएगा। अगर 1 इलेक्ट्रॉन, 2 इलेक्ट्रॉन, 3 इलेक्ट्रॉन और 4 से कम होता है तो उसे क्या कहते हैं?
चालक।
तो 4 से कम यही तो आ गए।
1 2 3।
चलो मिटा दूं, अरे पढ़ो अभी तो। अब लिखो चालक के गुण। पहला लिखो, चालक सस्ता व सरलता से उपलब्ध होना चाहिए। दूसरा, विशिष्ट प्रतिरोध या फिर क्या कर सकते हो, प्रतिरोधकता का मान कम से कम हो जिससे चालकता अधिक होती है।
यानी विशिष्ट प्रतिरोध का मान क्या होना चाहिए? कम से कम होना चाहिए, जिससे क्या होगा कि चालकता क्या होगी? अधिक होगी।
विशिष्ट प्रतिरोध यानी
अच्छा, मुझे बताओ कि अगर विशिष्ट प्रतिरोधकता का मान अगर कम होगा तो चालकता क्या होगी?
ज्यादा होगी।
बताओ। हाँ शेर सिंह,
मत सुनिए बोलो।
विशिष्ट प्रतिरोधकता का मान अगर कम है तो चालकता क्या होगी?
चालकता अधिक
कम होनी चाहिए, नहीं कम होनी चाहिए।
नहीं अधिक रहेगी। चालकता कम है, ठीक ज्यादा है। एक बार दोबारा बोलो क्वेश्चन।
विशिष्ट प्रतिरोध है यानी प्रतिरोधकता है, ठीक है, इसका प्रतीक क्या होता है? यही तो होता है, जिसको क्या बोलते हैं? RHO, रो, ठीक है।
हाँ रो
तो अगर प्रतिरोधकता का मान कम है तो चालकता क्या होगी?
ज्यादा
अरे यहां देखो, इस लाइन को देखो
बोल रखा चल गया देखो तो लाइन कट देख ले।
कि नकल में अकल की जरूरत होती है। सामने आपके पास में पड़ी है ये लाइन देखो, जिससे क्या होगी? चालकता अधिक होगी, तो अधिक ही तो होगी।
अधिक होगी।
लिखो तीसरा पॉइंट लिखो, चालक यांत्रिक रूप से क्या होना चाहिए? मजबूत, मजबूत होना
सही है।
चाहिए, जिससे तार टूटे नहीं एवं सभी जगह आसानी से प्रयोग किया जा सके। यांत्रिक रूप से मजबूत होना चाहिए जिससे कि तार टूटे नहीं एवं सभी जगह आसानी से प्रयोग किया जा सके। आज 5 घंटे की होगी क्लास।
बहुत बढ़िया था। 6 बजे तक पढ़ाना आज।
मिटा दूं? अरे मिटा दूं क्या?
ओ
रुको सर।
एक किसका फोन आ रहा है? अरे ऐसे मत करा तुम ये ऐसे क्या
लो बता रहो यार, चालक तन्य हाँ होना चाहिए। बता रहा हूँ। तन्य का मतलब होता है जिससे कि तारों को
तारों को खींच कर पकड़
पतला बनाया
जा सके।
जा सके और मशीनों की वाइंडिंग में प्रयोग
देखा शांत रह, तेरे को कोई बोल रहा नहीं।
किया जा सके। करो नोट करो, फटाफट करो।
सकल बाण तो जब तो बाण ये तो पहचानना होगा।
चालक
यहाँ वाले में
सुदृढ़
क्या
अर्थात मजबूत होना चाहिए। चालक सुदृढ़ यानी मजबूत होना चाहिए, जिससे उससे बने तार ओवरहेड लाइन में प्रयोग
इधर से एक करूँ दवाई है मेरे पास
किया जा सके और
नौ।
खींचने पर
वो भी देखिए पंचर हो जाओ सीधे।
खींचने पर वह सरलता से,
सरलता से
हाँ सरलता से टूटे नहीं।
हो गया।
अरे लिखो भी तो,
सांस बोलो
मिटा दूं,
देखिए जोर से
लिखो भाई अगला लिखो।
लगातार
चालक आघात वर्धे
आघात वर्धे
या गुण, हाँ
सब तेज बोल दो। हो गयो।
लिखो लिखो ओ लिखो इसमें जिससे कि आवश्यकता
आवश्यकता
अनुसार उसकी
उसकी
चादरें एवं पत्तियां बनाई जा सके। सातवां पॉइंट लिखो,
दिखाओ सर।
वातावरण के प्रभावों से मुक्त होना चाहिए।
अरे भाई वीडियो कॉल में
नमी, वर्षा आदि से अप्रभावित रहे। वातावरण के प्रभावों से मुक्त होना चाहिए। आठवां है आसानी से सोल्डरिंग की जा सके।